सब्सक्राइब कुछ होता है इसका डाइमेटर हमको दिया हुए टू पॉइंट फाइमीटर इसका डाइमेटर दिया हुए टू पॉइंट फाइमीटर तो यहां पर स्लांट हुए यहां पर यहां पर यहां से बाइकर यहां से फ्री फॉल में एक पार इकम स्लाइट करता हुए पर फिर वह जैसे ही इसको एंटर करता है यहां पे अंदर चला जाता है बाकी लोग यहां पर खड़े रहते हैं दर बंद कर देती ने इसे स्वीड से पूरा अंदर घूमता थे तो फ्रॉप्यूं यहां पर यह कि from what minimum height should this biker start sliding down so that he completes his vertical circle. यहां पर minimum horizontal velocity कितनी होनी चाहिए? ताकि वो अपना यह एक वर्टिकल सरकल पूरा कर ले यह इसकी minimum velocity होती है यहां पर और तो इसकी किनेटिक एनर्जी इसकी इहां पर कानेटिक एनर्जी जो हाफ में स्क्वेर से आएगी that should be equal to the potential energy at this height जो की होती है इसकी MGH ठीक है हमें यह दो energies को equal करना इसके अंदर किस हाइट से वो स्टार्ट हो ताकि वो अपना इस सरकल पूरा कर पाए ठीक है यह हमारा जो नेक्स चक्टर है उस नेक्स चक्टर के अंदर एक आर्टिकल है मोशन इन वर्टिकल सरके उसके अंदर पूरी डेरिवेशन करेंगे इसकी उसके अंदर यह निकल कर आती है रूट फाइव आर्जी मिनिममम विलांसिटी होनी चाहिए लोवेस्ट पॉइंट पर ताकि वर्टिकल सरकल पूरा स्कैन हो जाए पूरा कवर हो जाए इस प्रिगार से हम यह दोनों energies को एक्वेट करते सब्सक्राइब हो जाते हैं तो फिर यह वर्टिकल सरकल स्कैन हो जाएगा ठीक है तो यूजिंग दिस रिलेशन एंजी एच शुट बीक्वल टू हाफ इसको स्क्वेट करेंगे तो क्या हो जाएगा यह बिसिकली वने स्क्राइशन के अंदर जो प्रिंसपल आफ कंशरवेशन आफ एनरजी है वो यूजिए इस खिया है तो टोटल पोटेंशिल एनरजी एद इस हाइट शुट बीकल तो टोटल काइनेटिक एनरजी अनरजी इ इस इकवल तो हाफ एन्टू रूट फाइव आरजी जो की विलास्टी एज का स्क्वेर कर लिया तो फाइव आरजी इस पर गार्से आता है अब हमको दिया हुए डायमेटर डायमेटर इस तू पॉइंट फाइव मीटर ठीक है और डायमेटर हमारा होता है तू आप जिसम स्वाइब कर नीचे आपको यह हाइट मिल जाएगा यह तो दिस इस को आज कि अचाइव बाश्रक्ट तो पच्छिस और चे इस तिस टी पाइंट फ़ाइंट पाइंट फाइव इंटर्स अ हृ झाइव लाओ ल हाह वाओ नीचे है कि अचाइब के पाइंट नीचे इस अचाइब